Good morning children. This is Anuradha. Welcome to the new academic session for the seventh class. Is going to teach first lesson your from your textbook. That is मन करता है। यह कविता पाठ है दो वीडियोस में बनाया गया है। मन करता है कविता पाठ का कवि सुरेंद्र विक्रम जी हैं और कवि अपने मन में बालक का अपना मन में क्या सोचता है कविता के द्वारा समझाए हैं। तो कवि कहते हैं, मन करता है सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाऊँ। एक बच्चा सूरज बनकर आसमान में दौड़ लगाना चाहता है। जिस तरह सूरज पूरब से पश्चिम की ओर जाता है, उसी तरह चंदा बनकर, मन करता है चंदा बनकर आसमान सब तारों पर अकड़ दिखाऊँ। तो जिस तरह चंदा देखने में सुंदर नजर आता है तारों के पास, उस तरह वह अपनी सुंदरता का गर्व दिखाना चाहता है। और तीसरा है, मन करता है तितली बनकर दूर दूर तक उड़ता जाऊँ। तो कवि इन तीनों चीज़ों के माध्यम से समझाना चाहता है कि बालक का मन स्थिर नहीं रहता है। तो यहाँ कुछ तद्भव तत्सम शब्द हैं, एक वचन बहुवचन है, विलोम शब्द हैं। तो तद तद्भव में सूरज बोलो तो तत्सम में सूर्य कहते हैं, जो कि सभी भाषा में बोला जाता है। और उसी तरह चंदा को चाँद कहते हैं। एक वचन में तितली है तो तितलियाँ, चिड़िया चिड़िया और तारा तारे। आसमान, धरती, पास, दूर, मीठा, कड़वा। तो ये आपका ग्रामर पॉइंट्स भी हैं। और इस कविता के द्वारा कवि बालक का मन क्या कहने को कहता है समझाया गया है। बालक आसमान में सूरज की तरह दौड़ना चाहता है, चंदा की तरह गर्व दिखाना चाहता है और तितली की तरह दूर दूर तक उड़ते जाना चाहता है। और जो ये सब शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, तद्भव, तत्सम, एकवचन, बहुवचन, विलोम शब्द, ये सब आप अपने कॉपी में नोट करके याद कीजिएगा और बाद में आपको ये होमवर्क लिखना भी होगा। धन्यवाद।